हेलो बच्चों, आज हम करेंगे exercise 6.2 class tenth question number eight. Question eight कह रहा है कि using converse of BPT prove that line line joining the mid points of any two sides of a triangle is parallel to the third side. हमें कन्वर्स यूज़ करने हैं। कन्वर्स ऑफ बीपीटी क्या कहता है? आपका एक ट्रायंगल है, ठीक है, ट्रायंगल में ये line <coughs> sorry A B C एक ट्रायंगल है, इसमें डी ई, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नहीं कह रही, पहले मैं बीपीटी समझा रही हूँ, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। डी और ई कहीं पर भी इस ट्रायंगल में अगर है, ठीक है, डी ई कोई भी ये ए बी और ए सी को कहीं पर भी जोड़ते हैं, ठीक है, और अगर वो पैरेलल है, मतलब यदि डी ई पैरेलल है बी सी के तो साइड्स का रेशियो बराबर होगा, मतलब क्या होगा, A D upon D B is equal to A E upon में E C by B P T. Basic proportionate theorem क्या कहती है कि अगर ए बी और ए सी पर कोई पॉइंट्स हैं जिनको हमने डी ई का नाम दिया है और if D E parallel to B C then A D upon D B A E upon E C, ये आपका बी पी टी कहता है। लेकिन इसने हमको क्या बोला है, कन्वर्स, क्या हमें क्या यूज़ करना है, कन्वर्स ऑफ बीपीटी यूज़ करना है। अब बीपीटी क्या कहती है आपकी कि अगर लाइन पैरेलल है तो साइड्स का रेशियो बराबर होगा। कन्वर्स इसका उल्टा बोलेगी, कन्वर्स क्या बोलेगी, if ratio of sides is equal, ratio of sides are equal then D E parallel to B C, ये बोलेगा वो। मतलब अगर साइड्स का रेशियो बराबर है तो जो ये लाइन है वो इसके पैरेलल होगी, हमको ये प्रूफ करना है। चलो क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन क्या है, by using converse of BPT. तो बीपीटी का कन्वर्स यूज़ करना है, यानी कि हमको पहले तो ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। ट्रायंगल दोनों का सेम ही बनेगा, कन्वर्स का भी और बीपीटी का भी। ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया, ये डी और ई। ओके, अब ये कह रहा है prove that the line joining the mid points of any two sides, mid points of any two sides. तो मैंने कौन सी साइड ली है, ए बी ली है और ए सी ली है। इसके मिड पॉइंट्स क्या लिए हैं, डी, डी किसका मिड पॉइंट है, ए बी का, और ई किसका मिड पॉइंट है, ए सी का। ये मिड पॉइंट्स ले लिए एनी टू साइड्स के। Is parallel to the third side, मतलब हमको प्रूफ क्या करना है कि डी ई पैरेलल है बी सी के, हमको ये प्रूफ करना है। और सबसे पहले गिवन लिखेंगे हम लोग, इसमें गिवन क्या दे रखा है, triangle A B C in which, जिसके अंदर क्या है आपका D and E are the mid points of A B and A C respectively. Respectively का मतलब क्या है बेटा, जैसे मैंने डी लिया है तो डी किसका है, ए बी का है, ठीक है, और ई मैंने यहाँ ए सी बाद में लिखा है तो ई ए सी का मिड पॉइंट है, ठीक है। अब प्रूफ क्या करना है हमें, to prove D E, D E parallel to B C, हमको ये प्रूफ करना है, ठीक है। चलो अब प्रूफ पर आते हैं हम लोग। हमको क्या दे रखा है, D is the mid point, D is the mid point of A B, D mid point है ए बी का, ये हमको क्या है, गिवन है। इसका मतलब क्या होगा, A D is equal to D B, ये दोनों बराबर होंगे और हम इसको लिख सकते हैं A D upon D B. किससे लिखेंगे हम लोग, चलो ये ए डी और डी बी, हाँ ए डी वल A D upon D B क्यों किससे हो जाएगा, by B P T. B P T तो बोलता है आपको कि A D upon D B होगा। अब हम दोनों को क्या कर सकते हैं, ए डी और डी बी को हम क्या कर सकते हैं, किसी एक को चेंज कर लेते हैं, ए डी को डी बी कर सकते हैं या डी बी को ए डी कर सकते हैं। तो हम डी बी को क्या कर रहे हैं, ए डी कर रहे हैं, कैंसिल आउट हो गया वन, और यहाँ पर हम लिखेंगे A D is equal to D B, ठीक है। ये हो गया आपका वन, ये इसके बराबर आ गया one. Similarly E is the mid point of A C, E भी ए सी का मिड पॉइंट है, यानी A E is equal to A C हो जाएगा, sorry A E is equal to E C होगा, ठीक है। क्यों होगा, क्योंकि ये इसका मिड पॉइंट है। जब हमारा ए ई और ई सी बराबर हो गया तो हम ए ई अपॉन ई सी भी लिख सकते हैं। किससे लिखेंगे हम, by B P T, basic proportionate theorem यही तो कहती है कि साइड्स का रेशियो बराबर होगा। अब देखो ए ई ई ई को हम क्या लिख सकते हैं, ए ई अपॉन में ए ई, जो किसके बराबर आ गया, वन के, ठीक है। अब ये देखो हम शुरू से अगर क्वेश्चन को उठाएँ तो हमने क्या किया था, A D upon D B is equal to A E upon E C, ये हमारी क्या कह रही थी? बीपीटी थ्योरम कहती है हमारी ये वाली चीज़। यहाँ पर कर रही हूँ, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। ए डी को मैंने क्या कर दिया था? डी बी को क्या करा था? ए डी करा था। और ई सी को मैंने क्या करा था? ए ई करा था। दोनों का वन आ गया कट के। One is equal to one. दोनों साइड्स इक्वल हो गई। अब जब दोनों का रेशियो वन आ रहा है तो ये दोनों साइड्स भी क्या हो जाएँगी? अगर हम इसको ऐसे भी लिखें तो बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी आपका क्या हो जाएगा? DE parallel, DE parallel हो जाएगा किसके? बीसी के, ईसी के। ओके, ये आपका क्वेश्चन हो गया। आप इसको ना भी काटो और सिर्फ इन दोनों का ऐसे इक्वल लिख करके और फिर बाय कन्वर्स ऑफ बीपीटी भी लिख सकते हो। ठीक है, वन वन इक्वल ना करो तो। आई होप दैट आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe. Thank you.